स्वामी विवेकानन इंटर कॉलेज महूदा में विक्च लगाओ जीवन बचाओ कारेक्रम के अंतरगत कॉलेज प्रांगन में कुल 105 पेड़ पौधे लगाए गए साथी कॉलेज की सभीयान में पूरवर्ती छात्र छात्राओं एवं वर्तमान छात्र छात्राओं के द्वारा अपने अपने छेत्र में गाओं में एवं घरों में कुल मिलाकर 500 से अधिक पेड़ पौधे एक दिन में लगाए गए इस अभियान में कॉलेज के सभी सिक्षक गनों का भरपूर सहयोग रहा इस कार्य हितु कॉलेज के उप प्रचार्य प्रेमरवानी प्रचार्य एश कुमार और सचिव सिकंदर हुशैन ने स्वामी वेका नंदी इंटर कॉलेज की पूरी टीम को बधाई देते हुए सराहना की है साथी कॉलेज के सचिव एश हुशैन ने कहा एक पेंड हजारों जिंदगियां बचाती है इसलिए देश के हर नागरी को एक पेंड अवश्य लगाना चाहिए और यह प्रतेख व्यक्ति का नैतिक कार्य भी है साथी एस हुशैन ने कहा इस वर्ष हमारे लक्षे है दस हजार पेंड लगाने का जिससे आने वाले समय में ऑक्सीजन की कमी ना हो व्रिक्षार ओपन कारेकरम के जरिये श्वामी वेकान इंटर कॉलेज द्वारा देशवा समाज को बड़ा संदेश दिया एवं लोगों से अपील किया कि देश के प्रतेख नागरी को एक पेंड लगाना चाहिए यह हमारा नैतिक कार्य है इतिहास की बात करें तो विश्व पर्यावरन दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रकृति को समर्पित दुनिया भर में मनाया जाने वाला सबसे बड़ा उत्सव है पर्यावरन और जीवन का टूट संबंध है फिर भी हमें अलग से यह दिवस मनाकर पर्यावरन के संरक्षन, संवर्धन और विकास का संकल्प लेने की आवशक्ता है यह बात चिंता जनक ही नहीं सर्मनाग भी है पर्यावरन प्रदूशन की समस्या पर शन 1972 में संयुक्त राष्ट संगने स्टॉक होम स्वीडन में विश्वभर के देशों का पहला पर्यावरन सम्मेलन आयोजित किया इसमें 119 देशों ने भाग लिया और पहली बार एक ही प्रित्वी का सिध्धान्त मान्य किया करके ब्रिच लगाओ और जीवन बचाओ अभ्यान चला रहे हैं ताकि इस महामारे में जिस तरह से ऑक्सिजन की कमी है पुरे देश में पुरे विस्व में तो कहीं ने कहीं अपनी भागिदारी निम्हाते हुए पेड़ लगा करके अपने इंसानियत होने की पहचान देने का हम लोग परण लिये हैं कितना लक्ष है पर लगाने के साथ अभी वर्तमान में तो हम लोग आज 500 ब्रिच लगाए हैं लगवक सारे विद्याथियों से लेकर सिच्छकों के सहयोग से लेकिन यह निरंतर चलता रहेगा और लक्ष कम से कम 10,000 ब्रिच हम लोग 10 साल लगाएंगे लेकिया संदेश देना चाहते हैं कि कम से कम परतेख नागरी को यह सोचना चाहिए कि हम एक ब्रिच लगाने में हमें कितना वाक्त लगेगा अग कितनी दिन तक सरकार हमें यह मतलब यह अहसास दिलाते रहेंगे कि आपको पे यह नितिक करतव होना चाहिए कि एक इंसान एक पेड़ तक जरूर लगा सकते।